आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है अराइजिंग फ्रॉम द प्लासेंटा, ठीक है, और we can say ovary are megasporangias, ठीक है। तो commonly they are called anthers, ovules, funicle और न्यूसेलस, ठीक है। देखो स्पोरेंजिया सबसे पहली बात हम देखते हैं कि होता क्या है, सिर्फ स्पोरेंजिया। तो स्पोरेंजिया हमारे वो स्ट्रक्चर होते हैं जो जिसके अंदर क्या डेवलप करता है, स्पोर्स, ठीक है। यानी कि अगर वो मेगा स्पोरेंजियास है तो उसके अंदर क्या डेवलप करेगा, मेगा स्पोर, ठीक है। और मेगा वर्ड जो होता है ये फीमेल्स के लिए यूज किया जाता है क्योंकि फीमेल्स के जो स्पोर्स होते हैं वो लार्ज होते हैं, या फीमेल में जो गैमीट्स होते हैं वो लार्ज होते हैं, इसलिए हम क्या यूज करते हैं, मेगा, ठीक है। और मेल्स में कैसे होते हैं, गैमीट्स स्मॉल होते हैं, इसलिए उनके लिए माइक्रोस्पोर्स यूज होता है, ठीक है। यानी कि मेगास्पोरेंजियस वो स्ट्रक्चर है जिसके अंदर क्या डेवलप करते हैं, मेगास्पोर। तो अगर हम रिकॉल करेंगे तो हमारा जो मेगास्पोर होता है वो किसके अंदर डेवलप करता है, ओव्यूल के अंदर, ठीक है। तो ये है हमारा ओव्यूल। अब हमें पता है इसके अंदर क्या डेवलप करता है, ये, ये हमने एक एनाटोपस ओव्यूल बना लिया। यहाँ पे हमारा क्या होता है, मेगास्पोर मदर सेल, ठीक है, जिससे क्या बनता है, मेगास्पोर, जो फाइनली क्या बना देता है, एम्ब्रियोसेक। तो किसके अंदर बन रहा है, ओव्यूल्स के अंदर। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि जो मेगास्पोर है हमारा, ठीक है, वो इक्विवेलेंट है किसके, ओव्यूल्स के इक्विवेलेंट है। और हमें पता है जो हमारा ओव्यूल होता है किससे अटैच होता है, प्लेसेंटा से, यानी कि अराइज करता है प्लेसेंटा से। तो एक साइड से, मतलब एक तरह से तो हम ऐसे आंसर निकाल सकते हैं। दूसरा देखो, यहाँ पे जो हमारा एंथर्स है वो किसका पार्ट होगा, मेल्स का, यानी कि माइक्रोस्पोरेंजिया का। तो ये तो हमारा ऑप्शन ऐसे ही हट गया, ठीक है। फ्यूनिकल जो होती है हमारी वो स्टॉक होती है जो अटैच करती है ओव्यूल को प्लेसेंटा से, यानी कि ये जो स्टॉक है इसका नाम क्या है, फ्यूनिकल। फाइनली हमें ऑप्शन डी में क्या बोला है, न्यूसेलस। न्यूसेलस जो होता है हमारा ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट होता है। ये क्या है, टिश्यू है, पेरेन्काइमेटस टिश्यू है जो सराउंड करके रखता है एम्ब्रियोसेक को, ओके। तो अब हम देख रहे हैं कि न्यूसेलस के अंदर मेगास्पोर डेवलप नहीं कर रहा है, ठीक है। न्यूसेलस उस मेगास्पोर को बस सराउंड करके रख रखा है। एक्चुअली में मेगास्पोर किसके अंदर डेवलप कर रहा है, ओव्यूल के अंदर। तो ओव्यूल हमारा क्या हो जाएगा फिर, मेगास्पोरेंजियस, ओके। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option B. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।